नेक्ट रिस में देखते हैं most basic कौन सा है देखो आपको यहाँ पे एक printing mistake दिया हुआ है CS2 यहाँ पे आप लोग देखना CS2 आना चाहिए ठीक है और आपको दिया हुआ है compound is most basic basic कौन होगा basic कौन होगा basic strength मैं आपको पहले ही पताया था कि localized lawn pair आपको भी depend करता है ठीक है basic strength को बढ़ाते है electron donating group और कौन कम करते हैं electron withdrawing group कम करते हैं ठीक है और localized lawn pair जो होते है localized lawn pair उनकी best strength क्या होगी सबसे ज़्यादा उनकी best strength क्या होती है ज्यादा ठीक है तो यदि हम लोग यहाँ पे चेक करें तो यह कौन सा group लगा हुआ है माइनस M कौन सा group लगा हुआ है माइनस M ठीक है माइनस M का मतलब हम लोग यह मानते हैं कि कौन सा effect है electron withdrawing effect है और यहाँ पे जो lawn pair है यह क्या है दी-localized lawn pair है कौन सा lawn pair है दी-localized इसका मतलब हमारा का A option तो बिल्कुल भी correct नहीं होगा इसमें आम लोग देखते हैं कि NH2 दिया हुआ है आपको और NH2 के उपर क्या दिया हुआ है lawn pairs दी होगा है तो NH2 के उपर जो lawn pair है वो lawn pair localize lawn pair है इसलिए हमारा यह वाला option जो correct होगा क्योंकि best strand को क्या करें यह बढ़ा है ठीक है उसके बाद आप इन दोनो examples में देख सकते हो तो यहाँ भी क्या है दी-localized lawn pair है दी-localized lawn pair और इस वाले में भी क्या है दी-localized lawn pair है तो यह दोनों option भी हमारे option नहीं होगे तो सही option जो आपका होना चाहिए वो कौन सा होना चाहिए B option will be the correct answer clear है